इस वीडियो में हम लोग दसमी कच्छा के हिंदी के पाँचमे चेप्टर जिसके सिर्सक का नाम है नागरी लिपी जो की एक परकार का निवन्ध है तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसी चेप्टर के बारे में बिस्तार से जानेंगे बिस्तार से इस चेप्टर के बारे म देखेंगे हम आपको बता दें कि इस चेप्टर के पहले के चार चेप्टर हम आपको already complete करा चुके हैं तो जदी आप उन चारों चेप्टर को अभी तक नहीं देखेंगे तो हमारे चैनल के playlist में जाकर के आप उन सभी चेप्टर को देख सकते हैं या फिर हम इसी वीडियो के description में उन सारे वीडियो का link देदेंगे आप उहां से भी जाकर के आप उन चारों चेप्टर को देख सकते हैं तो चलिए इस वीडियो में हम लोग नागरी लीपी को देखेंगे नागरी लीपी से संबंदी जितने सारे भी questions हैं उसको solve करेंगे तो चलिए बहुत ही सरल भासा में हम आपको बताने की कोशिस करेंगे तो ध्यान से आप समझेगा और वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि वीडियो को जदी आप अधूरा देख लीजेगा इससे आपको कोई फायदा नहीं होने वाला है किसी परकार की कोई भी बात आपको समझ में नहीं आएगी त और साथ में बेल आइकन भी दवाईए क्योंकि जिससे की सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके तो चलिए बिना समय गवाय हम वीडियो सुरू करते हैं और आपको सबसे पहले नंबर कोश्चन पर ले चलते हैं तो सबसे पहले हम आपको बत बारे में कुछ जनकारी हासिल करेंगे क्योंकि एकजाम में अधिकान्स कोश्चन या फिर बहुत सारे कोश्चन ऐसे होते हैं जो की राइटर के बारे में पूछे जाते हैं तो चलिए सबसे पहले हम लोग लेखक का परचे देखेंगे कि इनका जन्म कब हुआ था इनकी मि गुनाकर मूले हैं इनका जन्म 1935 इस्वी में हुआ था कहां हुआ था तो महराष्ट के अमरावती में हुआ था याद रखिएगा गुनाकर मूले का जन्म 1935 इस्वी में महराष्ट के अमरावती में हुआ था और इनकी मौत 2009 इस्वी में हो गई थी इनका जन्म 1935 में मिर्ट्व 2009 इस्वी में हो गई थी इनकी प्रमुख रचना के बारे में बात करते हैं देखिए आपके किताब में तो राइटर के जो लेखा का परचे है इसके बारे में बहुत लंबी कथा दिया हुआ है लेकिन हम आपको कुछ वैसे चीज़ बताते हैं जो कि आपके एकजा जाते हैं एकजाम में हमेशा जन्म, मिर्तु और प्रमुख रचना ही धिकान सबार पूछा जाता है इसलिए हम आपको इसी चीज़ के बारे में बतलाते हैं तो देखिए इसके बाद हम लोग देखेंगे कि इनकी प्रमुख रचना कौन सी है तो इनकी अगर प्रमुख आधुनिक भारत के महान वेज्ञानिक सौर मंडल और नच्छत्र मंडल इया जो है रचना इनकी परमुख रचना है मतलब गुनाकर मूले की परमुख रचना यही सब है जो यहाँ पर आपको दिया हुआ है तो इसे भी आप ध्यान में रखिएगा याद कर लीजेगा अब च जो यह चेटर है नागरी लीपी इसका सरांस हम लोग सबसे पहले देखेंगे तो चलिए हम आपको इस चेपटर का सरांस बताते हैं तो देखेए इसका सरांस कहता है कि प्रतेख भासा के वर्न अलग-अलग होते हैं बहुत सारे स्टूडेंट का एक कमेंट आता है कि सर कहानी के बारे में बताईए इसलिए हम आपको परते एक चेप्टर का सरांस बताते हैं जिससे कि आपको कहानी के बारे में जनकारी हो जाए आपके बुक में जो कहानी दिया हुआ रहता है उसको हम बिस्तार से नहीं बता सकते हैं उसमें बहुत जादा समय लगता है आपके एकजाम में सरांस पूछा जाता है, हम आपको सरांस बताते हैं, सोट में यह भी एक परकार का कहानी ही होता है, जिससे कि आपको पूरी कहानी का पता असानी से चल जाता है, तो चलिए, पहले हम लोग सरांस देखेंगे, कि प्रतेक भासा के वर्न अलग-अलग होते है ठीक है, प्रतेक भासा के वर्न अलग-अलग होते हैं, वर्न के बारे में हम लोग भ्याकरन वाले पार्ट में विस्तार से जानेंगे, तो हम आपको भ्याकरन आगे बताएंगे, और उन्हें जिस रूप में अंकित किया जाता है, उसे हम लोग लिपी कहते हैं, ध्यान लिपी का साब्दिक अर्थ लिखावट होता है, यह भासा व्यक्त करने का एक माध्यम होता है, लिपी जो है, वो है, भासा व्यक्त करने का एक माध्यम होता है, लिपी विकास के चार अवस्ताएं होती है, ठीक है, लिपी विकास के चार अवस्ताएं होती है, आपके इहीं चार जो होता है वो लिपी विकास के चार अवस्थाएं होती है अब देखिए हमारे देश की परमुक वासा हिंदी है जिसकी लिपी देवनागरी है देवनागरी लिपी का जन्म बराहमनी लिपी से हुआ जो प्राया बाएं से दाएं लिखी जाती है ठीक है लिपी जन्व ब्रामनी लिपी से हुआ जो प्राया बाएं से दाएं लिखी जाती है ब्रामनी लिपी का अविस्कार आर्ज जाती का देन है ध्यान रखेगा ब्रामनी लिपी का जो अविस्कार है वह आर्य जाती का देन ह ठीक है? अब हम लोग आगे देखेंगे देवनागरी लिपी को हिंदी लिपी का लोकनगरी लिपी भी कहा जाता है। दिवनागरी लीपी में कौन-कौन-सी भासाईं लिखी जाती है, अब हम लोग इसके बारे में देखेंगे तो चलिए दिवनागरी लीपी में हिंदी, संस्क्रीट, नेपाली, नेवारी, मराठी, मैथली, मगही एवं भोजपूरी भासाई लिखी जाती है आपसे एकजाम में पूछ सकता है कि दिवनागरी लीपी में कौन-कौन सी भासा लिखी जाती है तो आपको बताना है कि दिवनागरी लीपी में हिंदी, संस्क्रीट, नेपाली, नेवारी, मराठी, मैथली, मघी एवं भोजपूरी भासाएं लिखी जाती है जो भारत के संप को पॉइंट वाई पॉइंट बताने की कोशिस किये हैं तो आप इसे पॉइंट वाई पॉइंट पढ़िएगा तो आपको ज्यादा समझ आएगा चलिए चौथा नमबर पॉइंट हम लोग देखेंगे कि नंदी नागरी लीपी क्या है और किस प्रसंग में लेखक ने उसका चर्चा किया है नंदी नागरी लीपी के बारे में पूछ रहा है तो दक्षिन भारत की नागरी लीपी को ही नंदी नागरी लीपी कहा जाता है याद रखिएगा दक्षिन भारत मतलब जो साउथ इंडिया है तो दक्षिन भारत की नागरी लीपी को ही नंदी नागरी ली कहा जाता है इस प्रसंग की ब्याख्या लेखर के द्वारा कोकन की सिलाहार मानने खेट के राष्ट कूट में भी किया गया है ठीक है अब हम लोग वैसे कोश्चन को देखेंगे जो की आपके बुक में दिये गए हैं तो देखिए सबसे पहला नम्मर कोश्चन जो आपके कैसे आई है तो इसका उत्तर हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि करीब दो सदी पहले पहली वार इस लिपी के टाइप बने और इसमें पुस्तके छपने लगी देबनागरी लिपी में तो देबनागरी लिपी के बारे में हाँ पर बोल रहा है कि करीब दो सदी पहले पहली वार इस लिपी के टाइप बने और इसमें पुस्तके छपने लगी इसलिए इसके अक्छरों में इस्थिरता आ गई जब इस लिपी में पुस्तके छपने लगी मार्केट में पुस्तके आ गई देबनागरी लिपी की तब इनके अक्छरों में इस्थिरता आ गई तो यह सभी दो नमबर का question है तो इसलिए इसे short में इसका उत्तर देना है चलिए दूसरा नमबर question हम लोग देखेंगे देवनागरी लीपी में कौनकुन सी भासाएं लिखी जाती है हम आपको कहानी के सारांस में भी अभी बताए कि देवनागरी लीपी में नेपाली की नेपाली वो नेवारी भासाएं मराठी भासा की लीपी तथा संस्कृत एवं हिंदी की लीपी लिखी जाती है कौन-कौन सी भासाइं लिखी जाती है तो मैथली, मराठी, हिंदी, संस्कृत, नेपाली, नेवारी सभी भासाइं जो है वह देवनागरी लीपी में ही लिखी जाती है चलिए कुश्चन नमर तीसरा देखेंगे कि लेखक ने किन भारतिये लिपियों से देवनागरी का सम्मंध बताया है तो लेखक ने गुजराती और बंगला लिपी से देवनागरी का सम्मंध बताया है यहाँ पर जो लेखक गुणाकर मुले जी हैं उन्होंने देवनागरी लिपी का सम्मंध गुजराती और बंगला लिपी से बताया है आपको अगर एक्जाम में इसी कुश्चन को लिखना हो तो आप इस परकार से लिखेंगे इस कहानी के लेखक गुणाकर मुले जी ने संग में लेखक ने इसका उलेख किया है नंदी नागरी लिपी हम आपको साइद चौथा नंबर पॉइंट कहानी के सरांस में बताये थे नंदी नागरी लिपी के बारे में तो चलिए बिद्वानों का यह भी मत है कि बाकाटकों और राष्टकूटों के समय में के परसिद नंदी नगर जिसको आधूनिक नंदेड से घी जाना जाता है कि लिपी होने के कारण इसका नाम नंदी नागरी पड़ा ठीक है यहां से फिर से समझेगा कि बिद्वानों का यह भी मत है कि वाकाटकों और राष्टकूटों के समय के महाराष्ट के परसिद दिनगर की लिपी होने के कारण इसका नाम नंदी नागरी पड़ा दक्षिन भारत में पोथियां लिखने के लिए नागरी लिपी का बेभार होता था देवगीरी के यादव तथा विजय नगर के सासकों के लेख नंदी नागरी लिपी में हैं। ख़िक है, ध्यान रखियेगा. चौता नमबर कोस्चेन आपका यहाँ पर complete हो गया. अब देखेंगे हम लोग 25 नमबर कोस्चेन. नागरी लीपी में अरंभीक लेख कहां प्राप्त हुए उनके बिबरन दे. नागरी लिपी के अरंभिक लेख हमें दक्षिन भारत से ही मिले हैं राज राजा वो राजेंदर जैसे प्रतापी चोल राजाओं के सिक्कों पर नागरी अक्षर देखने को मिलते हैं ध्यान रखिएगा, राज राजा वो राजेंदर जैसे प्रतापी चोल राजाओं के सिक्कों पर नागरी अक्षर देखने को मिलते हैं। दक्षिन भारत में नागरी लिफी के लेक आठमी सदी से मिलने लग जाते हैं। दक्षिन भारत के अगर बात करें, तो वहाँ जो नागरी लिफी का जो अफसेस है, वहाँ आठमी सदी से ही मिलने लग जाते हैं, और उत्तर भारत में नागरी लिफी का लेक कौन से सदी में मिलना शुरू हुआ। तो आपको बताना है कि दक्षिन भारत में आठमे सदी में और उत्तर भारत में नागरी लिफी के लेक मिलने सुरू हुए। तो चलिए, पाचवा नमबर कोश्चन हो गया, आप हम लोग देखेंगे, चठा नमबर कोश्चन, ब्रामी और सिद्धम लिफी की तुलना में नागरी लिफी की मुख्य पहचान क्या है। तो इसका जवाब होगा कि गुप्त काल की ब्रामनी लिफी तथा बाद की सिद्धम लिफी के अक्षरों के सीरों पर छोटी आड़ी लकीरे या छोटे ठोस तिकोन हैं। लेकिन नागरी लिफी की मुख्य पहचान या है कि इसके अक्षरों के सीरों पर पूरी लकीरे बन जाती है और इस सीरों रेखाएं उतनी ही लंबी रहती है जितनी की अक्षरों की चोडाई होती है। ध्यान रखिएगा नागरी लिपी की मुख्य पहचानिया है कि इसके अक्षरों के सीरों पर पूरी लकीरे बन जाती है ठीक है आप किसी भी अक्षर को लिखते होंगे तो उसका उपर से जो माथा आप जोड़ते हैं उसी को हम लोग कहते हैं अक्षरों के सीरों पर पूरी ल पूर देते हैं इसके उपर हम पूरा लकीर खीचते हैं ठीक है तो इसी लकीर को ही सीरो रेखाएं कहते हैं और सीरो रेखाएं उतनी ही लंबी होती है जितनी की अक्छर की लंबाई होती है ठीक है इसी बात को यहाँ पर बोला जा रहा है कि सीरों पर लकीरे बन जाती है और स इतनी की अक्षरों की चोडाई होती है ठीक है तो आपका छठा नंबर कोश्चन यहीं पर कंप्लिट हो जाता है अब सातमे नंबर कोश्चन को हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे ठीक है तो चलिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर ल झाल